Shahrukh Khan का बॉक्स ऑफिस पर धमाका, पहले ही दिन सौ करोड़ क्लब में शामिल हुई pathaan. जी हां, शाहरुख खान की कमबैक फिल्म pathaan का जादू चल गया है। फिल्म का बीते लंबे वक्त से इंतजार किया जा रहा था और फिल्म के रिलीज के साथ ही दर्शकों ने खूब प्यार लुटाया। एक ओर जहां शाहरुख खान ने खूब वाहवाही लूटी, तो दूसरी ओर दीपिका पादुकोण का ग्लैमर और अंदाज भी सीटी मार रहा। दीपिका के अलावा विलन के रूप में जॉन अब्राहम मजबूत साबित हुए। वहीं फिल्म में सलमान खान के कैमियो ने चार चांद लगा दिए। और दोस्तों, इतना सब होने के बाद फिल्म बॉक्स ऑफिस पर कितने का कलेक्शन कर पाई, आइए जानते हैं आज के इस रिपोर्ट में। बता दें कि pathaan को लेकर दर्शकों में काफी ज्यादा क्रेज देखने को मिल रहा था। न सिर्फ शाहरुख खान के फैंस बल्कि सलमान खान के फैंस भी इसको लेकर काफी ज्यादा उत्साहित थे। फिल्म रिलीज के बाद फैंस काफी खुश हैं। एक ओर जहां क्रिटिक्स और सोशल मीडिया पर फिल्म को अच्छे रिव्यूज मिल रहे हैं, तो दूसरी ओर बॉक्स ऑफिस पर भी फिल्म काफी धमाल मचा रहा है। कोईमोई की रिपोर्ट के मुताबिक pathaan ने पहले दिन वर्ल्ड वाइड करीब सौ करोड़ रुपए का कलेक्शन किया है। वहीं भारत में सभी भाषाओं का कलेक्शन मिलाकर तिरेपन पॉइंट दो पाँच करोड़ रुपए का रहा है, जबकि सिर्फ फिल्म के हिंदी वर्जन ने इक्यावन पॉइंट छह ज़ीरो करोड़ की कमाई की है। बता दें कि ये अर्ली ट्रेंड्स हैं और आधिकारिक आंकड़े थोड़ी बहुत कम ज्यादा हो सकते हैं। दोस्तों, मूवी कैसी है, बात इसके शॉर्ट रिव्यू की करें तो pathaan एकदम मसालेदार मूवी है। फिल्म में एक्शन है, डांस है, कॉमेडी है, बोल्डनेस है और रोमांस भी है। फिल्म में वो सब कुछ है जिसे आप एंजॉय करेंगे। हालांकि फिल्म की स्क्रिप्ट आपको थोड़ी बहुत फीकी लग सकती है, लेकिन बाकी और कहीं जगह से आपको निराशा हाथ नहीं लगेगी। फिल्म का फर्स्ट हाफ काफी अच्छा है और जैसा कि मैंने आपको बताया कि फिल्म का दूसरा हाफ आपको थोड़ी बहुत ऊपर नीचे लग सकती है। इसके अलावा फिल्म के सबसे मजेदार सीन्स में सलमान खान का कैमियो शामिल है। कुल मिलाकर बात की जाए तो pathaan को आप फुल एंजॉय कर सकते हैं। वहीं पर बादशाह की अपकमिंग प्रोजेक्ट्स की बात करें तो शाहरुख खान की मोस्ट अवेटेड और कमबैक फिल्म pathaan रिलीज हो गई है। उम्मीद की जा रही थी कि ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर इतिहास रचेगी और ऐसा ही होता नजर आ रहा है। बता दें कि pathaan के बाद शाहरुख खान डंकी और जवान में नजर आएंगे। राजकुमार हिरानी की फिल्म डंकी में शाहरुख खान की जोड़ी तापसी पन्नू के साथ बनी है। फिल्म बाईस दिसंबर दो हज़ार तेईस को सिनेमाघरों में दस्तक देगी। इसके बाद किंग खान निर्देशक एटली के साथ फिल्म जवान में नजर आएंगे। खैर दोस्तों, अगर आपने फिल्म pathaan देख ली है और ये आपको कैसी लगी, नीचे कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, साथ ही और भी ज्यादा अपडेट्स के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें।